सुप्रभात छात्रों, मैं Pratik Kumar Mishra, DAV public school Daudnagar का हिंदी अध्यापक। आज कक्षा पंचम के छात्रों को मैं प्रथम पाठ दिमागी लड़ाई का अध्ययन कराऊँगा। आओ आज हम सब सभी प्रथम अध्याय दिमागी लड़ाई का अध्ययन करते हैं। पाठ एक, दिमागी लड़ाई। एक दिन बगदाद के सुल्तान के दरबार में पड़ोसी सुल्तान का दूत आया। यह तो पड़ोसी सुल्तान का दूत है, क्यों आया है यह? मैं क्या जानूं, उसने उसने मुझे कुछ बताया तो नहीं। इतने में दूत ने अपनी जेब से खड़िया का एक टुकड़ा निकाला। बच्चों, क्या आप जानते हो खड़िया किसे कहते हैं? Chalk के टुकड़े को हम खड़िया कहते हैं। चुपचाप सुल्तान के तख़्त के चारों ओर एक गोल लकीर खींच दी और चलता बना। उसने ऐसा क्यों किया भला? पता नहीं सुल्तान पर टोना-टोटका किया है या फिर सल्तनत पर। अगर उसके सुल्तान अगर उसके सुल्तान ने जादू वादू करवाया है तब तो हम गए काम से। सुल्तान ने अक्लमंद दरबारियों से सलाह-मशविरा किया। उन्होंने उस घेरे का बारीकी से निरीक्षण किया। इस ओर से लकीर कुछ टेढ़ी दिखती है। असल मुद्दा यह नहीं है, इस घेरे का मतलब क्या है यह समझाओ। दरबारी काफ़ी देर तक आपस में विचार-विमर्श करते रहे। अंत में बादशाह सलामत, बहुत मगजपच्ची करने के बाद भी हम इस घेरे का मतलब समझ नहीं पा रहे हैं, ऐसा उसके दरबारियों ने कहा। ओफो, मैं बर्बाद हो गया। ऐ खुदा, किन बेवकूफ़ों से पाला पड़ा है। अचानक एक दरबारी को ख्याल आया, बादशाह सलामत होजा को क्यों नहीं बुलवा लेते? इस पहेली को सुलझाना उनके ही बस का काम है। वाह, क्या सुझाया है। होजा तो मेरी सल्तनत का सबसे सयाना आदमी है। ताज्जुब है, मुझे अभी तक उसका ख्याल ही नहीं आया। होजा को बुलवाओ, हाँ हाँ, जल्दी से बुलवाओ। जोरों से होजा की पुकार मची और तेज दौड़ने वाले हरकारे उनकी खोज में निकल गए। आहा, होजा, ओफ ओफ, तुम्हें फ़ौरन सुल्तान के दरबार में हाजिर होना है। क्यों भाई, क्या हो गया आखिर? होजा को हरकारे ने पूरा मामला बताया और इस पहेली को बूझने वाले को सुल्तान इनाम भी देंगे। इनाम? मैं चलता हूँ, पर कुछ सामान साथ में लेने पड़ेंगे।
होजा ने बच्चों के खेलने के कुछ छोटे छोटे खिलौने और एक पालतू चूजा साथ में ले लिया और चल पड़ा महल की ओर। आओ होजा आओ, मैं तो बड़ा परेशान हूँ। ठहरो ठहरो। हूँ, या अल्लाह, यह दूत फिर आ धमका। उसे मेरे पास आने दीजिए। चावल, वाह, अब तो इसका हमेशा के लिए फैसला करना होगा। होजा ने एक चूजा छोड़ा। आ, होजा, उसकी तो तुमने छुट्टी कर दी। भाई, मज़ा आ गया। हा हा हा, देखो कैसा भागा है। हा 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 हा, हम जीत गए। देखो कैसे दुम दबाकर भागा, डरपोक कुत्ते की तरह। हा हा हा। होजा, उसकी तो तुमने छुट्टी कर दी, पर आखिर यह माजरा क्या था? मेरी समझ के बाहर है। सीधी सी बात है, वह आपका वह आपको जता रहा था कि उसका सुल्तान आप पर चढ़ाई करेगा और राजधानी को चारों ओर से घेर लेगा। यह था आपके तख़्त के चारों ओर लकीर खींचने का मतलब। और अब समझा। ओह, पर तुमने उसके पैर पर बच्चों का खिलौना क्यों फेंका? उसे यह समझाने के लिए हम उनसे ज़्यादा ताकतवर हैं। सीधे लफ्ज़ों में मेरा मतलब था कि तुम हमारे सामने निरे बच्चे हो। तुम्हारा भला इसी में है कि तुम अपने घरों में रहो और खिलौनों से खेलो। हा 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 हा। इस पर हमें दिखाने के लिए उसके सुल्तान के पास बेशुमार फ़ौजी हैं, उसने ज़मीन पर चावल के दाने फेंके। मैंने चावल चुगने के लिए चूजे को छोड़ दिया, जिसका मतलब था अगर तुमने सचमुच हमारे साथ लड़ाई छेड़ी तो तुम्हारा एक भी सिपाही ज़िंदा नहीं बचेगा। <laughs> सचमुच तुमने तो कमाल कर दिया। पर वह कुछ समझ तो तो सका न, ज़रूर समझा होगा। आपने उसे भागते हुए नहीं देखा? हा हा हा, वह तो देखा ही था। होजा, मैं तुम्हें अपना वज़ीर बनाना चाहता हूँ। नहीं बादशाह सलामत, शुक्रिया। बादशाह आश्चर्य में, असल में मैं बड़ा मशगूल रहता हूँ। मशगूल में मत का मतलब होता है बच्चों व्यस्त रहना। और यह कहते हुए होजा चल दिया और घर आकर मशगूल हो गया आराम करने में हमेशा की तरह। अनुवादक शशि राठी, नसीरुद्दीन होजा की कहानी पर आधारित।
तो बच्चों, आज हमने दिमागी लड़ाई नामक पाठ पढ़ा, जिसमें होजा ने अपने दिमाग से, अपनी बुद्धि के बल से उसने सारे प्रश्नों का हल ढूंढ लिया। इसलिए हमें सदैव संयत ढंग से, बुद्धिमानी से, धैर्य से काम लेना चाहिए, जिससे हमें हर परेशानी का हल मिल जाता है। तो बच्चों, आज का गृह कार्य है। आज का गृह कार्य है प्रश्न नंबर एक, होजा ने चलते समय अपने साथ क्या-क्या सामान लिया? प्रश्न नंबर दो, बादशाह होजा को क्या बनाना चाहता था और क्यों? प्रश्न नंबर तीन, होजा ने बादशाह के प्रस्ताव को क्यों ठुकरा दिया? प्रश्न नंबर चार, चित्रकथा के अनुसार नीचे दिए गए कामों का क्या मतलब है, लिखिए। क, तख्त के चारों ओर घेरा लगाना। ख, चावल के दाने फेंकना। ग, चूजे द्वारा चावल के दाने चुग लेना। पांचवा क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पाँच, उचित उत्तर पर सही का निशान लगाइए। क, पड़ोसी सुल्तान के दूत ने अपनी जेब में से क्या निकालकर सुल्तान के तख्त के चारों ओर गोल लकीर खींच दी? ऑप्शन <clears throat> पहला विकल्प है क पेन, दूसरा विकल्प खड़िया, तीसरा विकल्प कलम। ख, घेरे की पहेली सुलझाने के लिए किसे बुलाया गया? विकल्प क हरकारा, विकल्प ख दूत, विकल्प ग होजा। तो बच्चों बच्चों इन इन सभी प्रश्नों का हल उत्तर आप घर पे हल करेंगे और इस पाठ के सभी कठिन शब्दों का अर्थ लिखकर याद कर लेंगे। धन्यवाद।